हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज का ये वीडियो है ना बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रहने वाला है। यस दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो बहुत सारे लोगों के कमेंट भी रहते हैं, सर Profit Booking के कोई सीक्रेट रहता है तो वो रिवील कर दीजिए। हम लोग एंटर तो कर लेते हैं बट एग्जिट कब करने का, यस एग्जिट कब करने का ये हम लोगों को समझ में नहीं आता है, तो उसका कोई सीक्रेट टिप रहेगा तो बता दीजिए। बहुत सारे लोग एग्जिट कब करने का इससे रिलेटेड भी कोर्स बना के बैठे हुए हैं। मतलब आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, ये वीडियो देखने के बाद आपको ये सीक्रेट एग्जैक्टली क्या है वो यहाँ पे पता चल जाएगा, राइट। तो एक काम कर लेते हैं, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को हिट जरूर कर लेना। सो दोस्तों, अगर आप लोगों को यहाँ पे Profit Booking का सीक्रेट जानना है ना, तो यहाँ पे इस वीडियो में ना तीन एग्जाम्पल आने वाले हैं। ये तीन एग्जाम्पल देख लीजिए, उसके बाद आप लोगों को जवाब खुद मिल जाएगा, राइट। तो चलिए एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा, देखिए मैं कोई शॉर्ट टर्म की बात नहीं करता हूँ। शॉर्ट टर्म वाले जो इन्वेस्टर रहते हैं या फिर पोजिशनली जो ट्रेड करते हैं उनका नज़रिया क्लियर रहता है, वो दो महीने के लिए आए हैं, तीन महीने के लिए आए, उनकी बात हम लोग नहीं कर रहे, राइट। हम लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करें, राइट। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट अगर आप करोगे तो कब यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए, उसका सीक्रेट क्या है सर, राइट। तो ये वीडियो देखने के मतलब बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं, तो उसका जवाब भी उन लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। सो दोस्तों, एग्जाम्पल तीन है, तो उसमें से एग्जाम्पल नंबर वन, तो ये कौन है? मिस्टर आदित्य पुरी, राइट। कौन है ये? H D F C bank के सी ई ओ, मैनेजिंग डायरेक्टर रह चुके हैं, राइट। तो दोस्तों उन्हीं से रिलेटेड एक कहानी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। वापस कहना चाहूँगा, H D F C bank के C E O, right, ex C E O आप ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हो, मतलब सी ई ओ के ऊपर कोई और ऑक्यूपेशन मतलब पोस्ट होती ही नहीं है, टॉप नॉच हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं लास्ट पर्सन, राइट। सो दोस्तों यहाँ पे आदित्य पुरी की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने 843 करोड़ के क्या किए थे, H D F C bank के शेयर सेल किए थे। यस दोस्तों, if I am not wrong July month था, जुलाई, जुलाई मंथ की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ राउंडेड ऑफ पकड़ लेते, ईजी पड़ेगा, साढ़े आठ सौ करोड़ के शेयर्स उनके पास जो थे, मतलब जितने शेयर्स थे उन्होंने बेच दिए उस लेवल पे, साढ़े आठ सौ करोड़ मिले जुलाई में। किसने? H D F C bank के सी ई ओ ने। तो सारी ओर मार्केट में चर्चा शुरू हो गई कि अभी कंपनी के सी ई ओ ही अगर कंपनी के शेयर्स बेच रहे हैं, मतलब ऑब्वियसली ये स्टॉक नीचे ही आएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अगर किसी के पास रहेगी कंपनी के मैनेजमेंट के पास होती है, एंड मैनेजमेंट का भी सबसे टॉप इंसान कोई होता है तो वो कंपनी का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ही होता है। सो दोस्तों मिस्टर आदित्य पुरी की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने वो शेयर बेचे थे एवरेज प्राइस वन वन थ्री जीरो, ग्यारह सौ तीस रुपये में बेचे थे। जुलाई मंथ की मैं बात कर रहा हूँ, आपको गूगल करोगे ना तो भी मिल जाएगा।
ग्यारह सौ तीस रुपये पे उन्होंने ये स्टॉक को तभी बेचा था। मतलब आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों, समझ रहे हैं, ये H D F C bank का ही चार्ट पैटर्न है। आज स्टॉक यहाँ पे चल रहा है, इन्होंने यहाँ पे वो स्टॉक बेच दिए वन वन थ्री जीरो पे और लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ इनके हो गए। पर दोस्तों अगर आप लोग देखोगे तो आज के दिन वही H D F C bank पंद्रह सौ नब्बे के भी ऊपर है, लगभग सोलह सौ पे चल रहा है, सोलह सौ पे। मतलब अगर आदित्य पुरी वन वन थ्री जीरो पे स्टॉक नहीं बेचते, राइट, तो उनको लगभग साढ़े आठ सौ नहीं दोस्तों, उसके बदले उनको आज की वैल्यू लगभग बारह सौ करोड़ के आसपास थी। बारह सौ मतलब समझ रहे हो, वो अगर नहीं बेचते तो बारह सौ करोड़ उनके पास होते। तो हम लोग कह सकते हैं कि लगभग उन्होंने वो स्टॉक बेचे ना जुलाई में साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास, उसके बदौलत उनको लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ का लॉस हुआ। क्योंकि अगर वो आज नहीं बेचते, क्योंकि उन्होंने बेचा कब, इलेवन थ्री हंड्रेड पे बेच, वन वन थ्री जीरो पे बेचा, आज है वन फाइव नाइन एट, सोलह सौ अप्रॉक्सीमेटली, साढ़े तीन सौ करोड़ का लॉस हम लोग बोल सकते हैं, नोशनल बोल सकते हैं, राइट। एक्चुअल जेब से तो नहीं गया बट नोशनल, अगर होल्ड करते तो और साढ़े तीन सौ करोड़ कमाते। सो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कुछ समझा, Profit Booking का कोई सीक्रेट समझा? शायद से आप लोगों को नहीं समझा। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल के ऊपर मैं आ जाता हूँ, थोड़ा सा अभी आप लोगों को क्लिक हो जाएगा, राइट। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इमोशन के चलते लाइक करना भूलना मत, आपका लाइक मोटिवेशन मेरा बढ़ा देता है, तो ज़रूर अभी के अभी लाइक कर देना। तो चलिए अभी हम लोग आ जाते हैं एग्जाम्पल नंबर टू के ऊपर। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ दोस्तों, कान खोल के सुन लेना, बीच में ही चले मत जाना, वरना सब कुछ ऐसा हो जाएगा कि फिल्म देख रहे हो और इंटरवल के बाद ही चले गए, राइट, तो फिर कोई मज़ा ही नहीं है। सो दोस्तों लाइव मिंट आप सभी लोगों को पता है न्यूज़पेपर है, तो वहाँ पे भी और एक न्यूज़ है, आप देख सकते हैं, mister Vaidyanathan sell the shares in I D F C first bank as the market slump. ये भी पुरानी न्यूज़ है, जब मार्केट क्रैश हो रहा था तभी उन्होंने ये शेयर्स बेचे। अभी आप बोलोगे ये मिस्टर वी वैद्यनाथन है कौन? सो दोस्तों ये भी वही है जो फाउंडर एंड चेयरमैन रहे कैपिटल फर्स्ट के, या फिर आप बोल सकते हो आज की जो I D F C first bank है उसके भी ये C E O and managing director है। मतलब जो आदित्य पुरी जी के जो ऑक्यूपेशन था, पोस्ट था, वही इनका भी है, C E O and managing director है। और इन्होंने भी क्या किए, अपने लगभग 45 मिलियन शेयर्स जब मार्केट गिरा था ना तभी उन्होंने बेचे थे। कितने रुपए पे? बीस रुपये नब्बे पैसे के आसपास। और इससे उनको मिला कितना पता है? 93, चलो 94 करोड़ मिला, 94 करोड़, बट बेचा कितने पे? बीस रुपये नब्बे पैसे के आसपास। आज उसी स्टॉक का प्राइस 48 रुपीस पचास पैसे है। दोस्तों कुछ समझ में आ रहा है? मतलब जो 93 करोड़ उन्होंने उस टाइम पे कमाए स्टॉक बेच के, आज अगर वो होल्ड करते ना तो 218 करोड़ हो जाते। मतलब अगर वो नहीं बेचते तो यहाँ पे उनका जो होने वाला प्रॉफिट था वो और 124 करोड़ से बढ़ जाता। सो ये भी उनका नोशनल लॉस हो गया, क्योंकि उन्होंने जल्दबाजी में बेच दिया, कितना 93 करोड़ मिल गया, उसके बदले उनको यहाँ पे 218 करोड़ मिलते। आज अगर वो बेचते 124 करोड़ के आसपास का नुकसान है। दोस्तों कुछ समझ में आ रहा है आप लोगों को? कोई Profit Booking Secret समझा आप लोगों को?
सो दोस्तों इसका आंसर यही है, there is no secret. Yes दोस्तों, जब कंपनी के सीईओ को ही नहीं पता है कि स्टॉक बेचने के बाद कहाँ पे जाएगा, आप मुझे पूछते हो कमेंट सेक्शन में, आप बाकी लोगों को पूछते हो, कोर्सेज भी बने कि कब एग्जिट करना चाहिए। दोस्तों जब कंपनी के इतने टॉप नॉच एम्प्लॉइज, मतलब हम कह सकते हैं सीईओ के ऊपर होता कौन है, कोई भी नहीं, अगर वो जो प्रिडिक्ट करेंगे उसके खिलाफ भी मार्केट जाता है, तो आप लोग जो इधर उधर पूछते रहते हो ना कि एग्जिट कब होना है, दोस्तों किसी को भी पता नहीं होता है। और ये फैक्ट है, मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ वो आपके सामने एक, दो एग्जाम्पल रखे मैंने, H D F C bank and I D F C first bank. उनके सीईओ ने जाके शेयर्स बेचे कि अभी यही तो सोचा होगा ना कि इसके नीचे ही जाएगा बैंक करके, स्टॉक नहीं भागेगा, मार्केट देख लेना आज कहाँ पे है। मतलब बताने का मकसद यही है दोस्तों कि आप कोई भी हो, कोई भी, और जैसे मैंने कहा ये दो एग्जाम्पल हुआ, इसके बाद और एक एग्जाम्पल है, आप कोई भी हो, आप मार्केट को एग्जैक्टली प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। मार्केट किसी एक पर्सन से नहीं बना है, चाहे आप उस कंपनी के खुद सीईओ क्यों ना हो। आज वो स्टॉक आप एचडीएफसी देख सकते हो बैंक, जो उन्होंने 1130 में बेचा था, आज 1600 पे चल रहा है, 1600, उनका 350 करोड़ का नुकसान हुआ, राइट। एंड वो भी कितने चंद महीनों में, 7 से 8 में, जुलाई में बेचा ना, जुलाई के बाद अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, 7 महीने पकड़ लेना, 7 महीने, 7 महीने का नुकसान उनका 350 करोड़। बताइए आप मुझे। और आप कमेंट सेक्शन में पूछते रहते, मुझे भी पूछते हैं, कभी आपने देखा है मैं आपको कभी इसके बारे में रिप्लाई देता हूँ? नहीं देता हूँ, क्योंकि उसका आंसर है ही नहीं दोस्तों। यही मैं आप लोगों को सच बताना चाहूँगा। अभी आप ये भी बोलोगे तो फिर प्रॉफिट बुक करना कब चाहिए, उसका लॉजिक भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बट ये जो आप इधर उधर पूछते रहते हो ना, किसी को कुछ पता नहीं होता, वो ऐसे ही बोल देते कोई भी आप लोगों को कि हाँ इस लेवल पे बुक कर लो प्रॉफिट करके, राइट। तो आज के बाद ना अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो ना, तो ये किसी को पूछना बंद कीजिए, राइट। बहुत लोग आपको ज्ञान देने वाले मिलेंगे, मैं भी अगर आप लोगों को बोल देता हूँ कभी तो मेरी भी बात सुनना मत कभी। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप लोगों के सामने मैंने अभी रखा है। चलो ये तो दो एग्जाम्पल हो गए, अभी आ जाते हैं एग्जाम्पल नंबर 3 के ऊपर, mister Rakesh Jhunjhunwala, big bull, right. तो ये छोटे अक्षरों में लिखा हुआ है, आप चाहो तो वीडियो को यहाँ पे रोक सकते हो, बट जो मैं बोल रहा हूँ तो शायद से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये थोड़ी सी पुरानी केस स्टडी है, बट जो उसका, अ, आउटपुट है वो अभी के दो एग्जाम्पल है उसी तरह का रहने वाला है। दोस्तों 2005 की बात करें ना, तो राकेश झुनझुनवाला के पास क्रिसल के शेयर्स थे, क्रि-, क्रिसल के, तो उनको मुंबई में हाउस परचेस करना था, इसीलिए उन्होंने अपने क्या कर दिए, 27 करोड़ के शेयर्स बेच दिए। कितने के? 27 करोड़ क्रिसल के शेयर्स बेच दिए। दोस्तों उस क्रिसल के 27 करोड़ के शेयर का दाम पता है 700 करोड़ हो चुका है, 700 करोड़। एंड ये तो पुरानी न्यूज़ है, आज के ज़माने में अगर कैलकुलेट करोगे ना शायद से मोर देन डबल भी हो सकते हैं, if I am not wrong, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब आप देख लेना ज़मीन आसमान का फ़र्क, उन्होंने 27 करोड़ में बेच दिए, जिसकी वैल्यू कुछ ही सालों के बाद हम लोग कह सकते हैं 700 करोड़ हो गई दोस्तों, 700 करोड़।
आपको समझ रहे हैं कितना बड़ा डिफरेंस है। अभी क्या राकेश झुनझुनवाला जी को नहीं पता है कि कब प्रॉफिट बुक करना चाहिए? अभी उनको तो लगा ही होगा ना कि क्रिसल इसके बाद शायद से इतना नहीं चलेगा। आज मतलब देख सकते सेवन हंड्रेड करोड़ हो गया। दोस्तों बताने का मकसद यही है, राकेश झुनझुनवाला जी ने भी बोला था एक बार कि मुझे पछतावा हो रहा है कि ऐसा मैंने क्यों किया। ये केस स्टडी भी बना था कि ये जो शेयर उन्होंने बेचे हैं घर लेने के लिए, राइट, अगर वो इससे अच्छा भाड़े पे भी रहते ना तो शायद से दो से तीन करोड़ का आउटपुट निकल जाता। बट आज अगर आप देखते तो उसकी वैल्यू सात सौ करोड़ है। क्या मतलब कोई तालमेल ही नहीं है। ट्वेंटी सेवन किधर एंड सात सौ किधर, और ज़बरदस्त वैल्यू एडिशन होता। सो दोस्तों ये भी एक और एग्जांपल आप लोगों के सामने, जो आप लोग पूछते रहते हो ना कि कब प्रॉफिट बुक करना चाहिए, दोस्तों nobody knows. Market exactly कहाँ पे जाएगा नहीं किसी को भी नहीं पता है। और ये सबसे दुनिया के बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफे ने भी कहा है कि कल क्या होगा ना ये भी नहीं पता। बहुत सारे लोगों के कमेंट रहते हैं, अरे भाई कल क्या होगा वो तो बता। अरे कल क्या होगा ये किसी को नहीं पता है, इतने अनसर्टिनिटी से रहता है। हाँ, आप अपना नजरिया उतना लंबा करो, आप प्रेडिक्ट प्रॉपर कर पाओगे। कल क्या होगा ये ऐसे ही हो गया कि एक बॉल डाल दी बैट्समैन को बॉलर ने, और आप बता रहे हो कि चलो मैच का रिजल्ट क्या होगा वो बता दो, मतलब कुछ भी। यही मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि आप इतने जल्दी डिसीजन लोगे तो आप लोग गलत ही जाओगे। सो सर हम लोगों ने प्रॉफिट बुक करने कैसे चाहिए, तो दोस्तों इससे रिलेटेड मैंने एक बार एक वीडियो बनाया था एंड उसमें मैंने ये स्ट्रैटेजी बताई थी कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो ना तो आप लोगों का कुछ टारगेट होना चाहिए, कुछ तो टारगेट होना चाहिए कि आपको चॉकलेट चाहिए, दस रुपये का चॉकलेट चाहिए, सौ रुपये का चाहिए, राइट। आपको एक मोबाइल फ़ोन खरीदना है, आपको गाड़ी खरीदना है, आपको बंगला खरीदना है, अरे कुछ तो टारगेट होगा। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि सिर्फ पैसा लगाया जो होगा देखा जाएगा, राइट, उसमें कोई मज़ा नहीं है, राइट। डायरेक्शन लेस रहोगे तो फिर आपको ही समझ में नहीं आएगा। जैसे मैं बोलता हूँ कि अगर आपने एक लाख रुपए मार्केट में लगाया है, आपको चाहिए सौ रुपये का चॉकलेट, सो एक लाख का सौ रुपया हो गया, एक लाख का एक लाख सौ हो गया, सिर्फ एग्जाम्पल के लिए पकड़ लीजिए, कर लीजिए प्रॉफिट बुक, क्योंकि आपका टारगेट अचीव हो चुका है। चलो नहीं मुझे दस हज़ार का मोबाइल चाहिए, एक लाख का इन्वेस्टमेंट किया है, वन लाख टेन थाउजेंड हो गया, कर लो प्रॉफिट बुक, हो गया ना, आप लोगों का जो टारगेट था अचीव हो गया। एक लाख का इन्वेस्टमेंट किया, नहीं मुझे दस लाख की गाड़ी खरीदनी है, तो दस लाख का इंतजार कीजिए। तो दोस्तों ऐसे ही अगर आप लोग टारगेट क्लियर रखोगे ना अपने लाइफ में, तो ऑब्वियसली आप लोग यहाँ पे क्या कर सकोगे, प्रॉपरली Profit Booking कर पाओगे। क्योंकि एग्जैक्टली ना स्टॉक कहाँ से खत्म, ऐसा कोई रूल नहीं है कि स्टॉक वहाँ से खत्म हो जाएगा करके। जब कंपनी के सीईओ एंड Stock Market की बुल बुक, आ, मतलब बोलते हैं ना बिग बुल ही अगर प्रेडिक्ट नहीं कर पाए कि वो स्टॉक उससे आगे इतना बढ़ेगा, तो आप और हम लोग कौन होते हैं। सो दोस्तों एक ही चीज़ है कि आप चाहते क्या हो मार्केट से, वो आपका डिफाइन होना चाहिए। अभी मज़ेदार एग्जांपल बताना चाहूँगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मुझे दस लाख की गाड़ी खरीदनी है, एक लाख इन्वेस्ट किया, सर थैंक यू, आपके वजह से बहुत अच्छा नॉलेज की वजह से आज एक लाख मेरा दो लाख हो गया, क्या मैं प्रॉफिट बुक करूं?
मतलब आप देख सकते हो ये सिली क्वेश्चन है, जो पर्सन खुद ही बोल रहा था उसको 10 लाख की गाड़ी खरीदनी है एंड उसका इन्वेस्टमेंट 1 लाख का 2 लाख हो गया, मतलब खुद का ही टारगेट अचीव नहीं हुआ है, तो आप लोग क्वेश्चन कैसे कर रहे हो? आप लोगों को होल्ड करना पड़ेगा। तो मैं यही कहूँगा कि आपको होल्ड करना है क्योंकि आपका टारगेट ही है 10 लाख का। इवन दो आपका 6 लाख भी पहुंच गया तो भी आप लोगों को होल्ड करना है क्योंकि आपने बताया कि आपका टारगेट 10 लाख है। सो दोस्तों इस तरीके से आप लोग अपने बोलते हैं ना टारगेट सेट करो, तभी अगर आप विदाउट टारगेट चलोगे ना तो फिर आपको समझ में ही नहीं आएगा कि क्या करना है, क्योंकि एक लेवल तो रहेगा कि वहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है। अभी मैं अपनी पर्सनल थोड़ी सी बात बोल दूँ, जैसे कि टाटा के कुछ शेयर्स है मेरे पास, राइट, डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। तो टाटा के शेयर आप देख सकते हो बायबैक बीच में आया था, मैं क्या बोलता हूँ, नहीं बेचूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा विजन क्लियर है कि ये ऐसे शेयर है जो कि मैं अपने बोलते हैं ना फैमिली मेंबर जो आगे भी आने वाले हैं उनको भी मैं पास ऑन करने के लिए तैयार हूँ, इतने बढ़िया शेयर है। तो मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं रहता है। कल टीसीएस हो, कोई भी हो, टाटा का कोई भी शेयर हो, बायबैक लेके आ जाए, मैं दूंगा ही नहीं। आप मेरे वीडियोस जाके दूसरे चैनल के ऊपर देख लेना, मैं पहले ही बोल देता हूँ नहीं दूंगा, क्योंकि वो स्टॉक मुझे पसंद है, क्लियरिटी है। कुछ स्टॉक ऐसे जहाँ पे मैंने डिसाइड किया येस ये एक्स वाई जेड की गाड़ी मैं खरीद लूँगा, उसके लिए मुझे इतना इतना पैसे, पैसा चाहिए, जैसे ही स्टॉक उस लेवल तक जाएगा मैं प्रॉफिट बुक कर लूँगा, क्योंकि वो मेरा टारगेट था, राइट। सो दोस्तों इस तरीके से मार्केट में काम किया जाता है। सो यही बात याद रखना दोस्तों, यही चीज़ मैंने ये वीडियो में सिखाई थी आप लोगों को, बताया था ना मैंने, ये मेरा ही चैनल है शेयर बाजार में प्रॉफिट बुक करने का ज़बरदस्त तरीका। तो लिंक ऊपर आई बटन पे दिए, इस वीडियो को जरूर देख लेना, इसमें यही चीज़ मैंने बताई थी। और याद रखना अगर आपका टारगेट जैसे मैं बताया कि 1 लाख से 10 लाख कमाना है, एक स्टॉक में आप लोगों ने एंटर की है, राइट, 1 लाख का 2 लाख हो गया, आप लोग होल्ड करें होल्ड करें, एंड बीच में उस स्टॉक में अगर कुछ गड़बड़ी हो गई तो एग्जिट करने का होता है, राइट। स्टॉक अच्छा कर रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, फिर भी एग्जिट करना होता है कुछ लोगों को। ऐसी कोई बात नहीं होती दोस्तों, आज मार्केट 50 पे, कल 60 पे भी जाएगा, 70 पे भी जाएगा, 80 पे भी जाएगा, तो वो स्टॉक भी बढ़ने वाला है। अनटिल एंड अनलेस वो स्टॉक में कोई आपको गड़बड़ी नजर नहीं आती है, इंटरनल इशू नजर नहीं आता है, तब तक होल्ड करो। जब तक आपका टारगेट अचीव नहीं होता तब तक होल्ड करो। बीच में कुछ गड़बड़ी आ गई तो एग्जिट कर लो। कितना सिंपल है मार्केट, बट प्रॉब्लम क्या होता है, हम लोगों को टारगेट ही नहीं पता है, बस छोड़ दिया है मार्केट में। ऐसे स्टॉक आप पेन और पेपर लिख के आंसर लिख के बताओ, मैं बताता हूँ 90% लोग नहीं लिख पाएंगे, उनको पता ही नहीं है, बस पैसा डाल के छोड़ दिया है, जो होगा देखा जाएगा। <laughs> ऐसा नहीं चलता है मार्केट में, राइट। तो ये बात आप लोगों को सीखनी पड़ेगी और कोई नहीं सिखा सकता, आपको खुद को ये करना पड़ेगा, राइट दोस्तों। तो अभी आप मुझे ये भी पूछोगे सर आपके भी कुछ टारगेट रहेंगे, तो मैं इससे पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ दोस्तों, मेरा फंडा बहुत ही सिंपल है। देखिए जो चीज़ मैं अपने लाइफ में पैसा सेव करके नहीं कमा सकता, मतलब खरीद सकता, राइट, कमा सकता, या फिर मेरी इनकम से मैं कमा नहीं सकता, इसके लिए मैं Stock Market में इन्वेस्टमेंट करने आया हूँ और इसलिए मैं होल्ड करता हूँ, राइट। एक मोबाइल फ़ोन ना मैं, मैं सेविंग से भी कमी, मतलब बोलते हैं ना, खरीद सकता हूँ, एक आम आदमी की मैं बात कर रहा हूँ, राइट। एक एक्स वाई जेड चीज़ मुझे खरीदनी है ना, मुझे पता है कि यार ये तो मेरा इनकम में 3-4 महीना सेव करूंगा ना तो हो जाएगा, तो इसके लिए मुझे मार्केट में आने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरा विजन क्यों है मार्केट में आने का, मेरा टारगेट क्या है कि ऐसी चीज़ जो मुझे पता है कि मैं सेव करके नहीं कमा सकता, नो, नहीं खरीद सकता, तो उसके लिए मुझे मार्केट में उतरना पड़ रहा है और इसके लिए मुझे इन्वेस्ट करना पड़ रहा है और इसके लिए मुझे होल्ड करना पड़ेगा, तभी जाके मेरे सपने पूरे हो सकते हैं। और ये प्रैक्टिकल आंसर है दोस्तों। एंड ये, ये भी कहना चाहूँगा, ये कोई मैं आपको अननेसेसरी मोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो लॉन्ग पीरियड का जो जर्नी होता है ना, उसमें रिस्क भी बहुत होती है। गारंटी नहीं है कि हर वक्त आप लोग सही जाओगे करके। ऐसे बहुत सारे स्टॉक हो चुके हैं जिन्होंने सडनली झटके दिए हैं, तो उतना रिस्क टेकिंग एबिलिटी भी होना चाहिए। सुनने के लिए, बोलने के लिए बहुत अच्छा लगेगा, बट ये प्रैक्टिकली झेलना हर किसी के बस की बात नहीं है। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि Profit Booking से रिलेटेड आज के बाद किसी को पूछना मत, उनको यही बोल देना जब कंपनी के इतने बड़े सीईओ एंड राकेश झुनझुनवाला जी ये एग्जैक्टली नहीं प्रेडिक्ट कर पाए तो आप और मैं कौन होते हैं। सो यही बात फिक्स होनी चाहिए दोस्तों, जब आपके टारगेट दिमाग में क्लियर होंगे ना, तब आप लोगों को डर नहीं लगेगा कि आपको कब तक रुकना है, कब तक जाना नहीं है, राइट। एंड जब तक कंपनी अच्छी कर रही है, कंपनी के रिजल्ट क्यों आते हैं, चार बोलते हैं ना, चार क्वार्टर में रिजल्ट क्यों डिवाइड करते हैं, एक ही बार दिखा देते हैं। वो इसीलिए दिखाते हैं कि आप लोगों ने देखना है कि आपने जो लंबी अवधि के लिए जो स्टॉक चुने हैं क्या वो अच्छा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, राइट। इसीलिए तो ये चार चार बार रिजल्ट आते हैं। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें आपने एक स्टडी करने के बाद मैं यही कहना चाहूँगा, यहाँ पे कोई सीक्रेट नहीं होता है, कोई शॉर्टकट नहीं होता है, ये प्रैक्टिकल बात मैंने आपके सामने यहाँ पे रख ली है। सो, मुझे ऐसा लगता है कि जो मैसेज मैं देना चाहता था वो आप तक पहुंच चुका है। एंड फर्स्ट टाइम अगर आपने इस चैनल पे विजिट किया तो मैं कहना चाहूँगा मेरा और एक चैनल है SMKC करके, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सो, दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना और दोस्तों इस वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर कर देना, हर किसी पर्सन के पास ये वीडियो पहुँचना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ निकलना कभी मार्केट से इसके लिए भी कोर्स बना के पैसे लेते हैं, कुछ भी मतलब समझ रहे हो ना, इतने बड़े एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिए हैं। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।